दोस्तों आईए जानते हैं कुछ आयरवेदिक और घरेलु नुस्खें जिससे आप अपने प्लेटलिट्स की संख्या बढ़ा सकते हैं। इसमें सबसे पहले है पपीता। जी हाँ दोस्तों प्लेटलिट्स की संख्या बढ़ाने के लिए पपीते के पत्तों का रस सफलता पूर्वक प्रयोग किया जा रहा है 2009 में मलेशिया में हुए एक अध्यन में ये निशकर्ष निकाला गया कि डेंगू बुखार में ताजे और स्वस्त पपीते के पत्तों का रस देने पर प्लेटलिट्स काउंट बढ़ने में सहायता मिलती है पपीते के पत्ते का रस आप अपनी शमता के अनुसार दस से बीस मिलिलीटर दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं अगर आपको इसे पीने से उल्टी होती है तो ये नहीं लेना चाहिए पपीते का फल खाते समय पका हुआ फल ले और उसे खा ले दूसरा है गेहु ज्वारा याने की वीट ग्रास प्लेटलिट्स काउंट बढ़ाने के लिए आप गेहु की घास का उपयोग भी कर सकते हैं देड़ सो एमेल स्वच्छ और ताजे गेहु की घास का जूस पीने से केवल प्लेटलिट्स ही नहीं बलकि हीमोगलोबिन सफेद रक्त पोशी और रोग प्रतिकार शक्ती बढ़ाने में भी सहायता होती है तीसरा है चुकंदर दोस्तों चुकंदर में प्रचुर मात्रा में एंटी ओक्सिरेंट्स होते हैं और साथ में इसका सेवन करने से हीमोगलोबिन और प्लेटलिट्स की मात्रा बढ़ने में भी सहायता मिलती है रोगी को इसकी स्वादेश्ट और पाचक सबजी बना कर खिला सकते हैं या फिर इसका 10 ml ताजा जूस रोगी को दिन में तीन बार पिला सकते हैं चौथा तरीका है कद्दू याने की Pumpkin कद्दू में प्रचुर मात्रा में विटमिन के होता है प्लेटलिट की तरह विटमिन के भी रिक्ति स्त्राव छोने पछून को जमाने का काम करता है आप रोगी को कद्दू की सबजी बना कर दे सकते हैं रोजाना 150 ml कद्दू का रस एक चमच शहद मिलाकर भी पिला सकते हैं पांचवा तरीका है गिलोई दोस्तों गिलोई का रस प्लेटलेट्स बढ़ाने में बहुत एहम रोल अदा करता है इसे लेने का तरीका है कि 10 गिलोई की बेल के टुकडे तोड़ कर उसे डेड़ सो से दो लीटर पानी में उबालें और उसमें 5-7 तुलसी के पत्ते थोड़ा सा अध्रक और दो चुटकी अजवाइन डालकर तब तक उबालें जब तक वो पानी आधाना रह जाए इसके बाद इसे ठंडा करके गुनगुना करके रोगी को खाली पेट देने से चमतकारी लाब मिल गिलोई का रस लेने के 30 मिनट तक रोगी को कुछ भी ना दें अगला तरीका है कीवी कीवी फल में प्रचूर मात्रा में विटमिन C, E और पॉलिफेनॉल होता है रोजाना एक कीवी सुभह और शाम खाने से प्लेटलिट की संख्या तेजी से बढ़ना शुरू होती है कीव रोगी को अनार के दाने खिला सकते हैं इसे खाने से गैस भी नहीं बनती और रोगी का पाचन भी सुधरता है अगर अनार का जूस देना है तो इसे घर पर ही तयार करें और उसके बाद डेंगू से पीडित व्यक्ति को जरूर दें दोस्तों हमारे शरीर में पानी का समस्या होती है इसके अलावा दोस्तों कुछ उपयोगी सला हैं जिने आप नोट कर सकते हैं प्लेटलेट्स की संख्या कम होने पर पेट के अंदर की तवचा लाल हो जाती है जिससे एसिडिटी और गैस की समस्या बढ़ जाती है ऐसी हालत में रोगी को कच्चा भारी तीख और मसालेदार नहीं देना चाहिए चाय कॉफी शराब और धुम्रपान से दूर रहना चाहिए रोगी को एक साथ अधिक आहार देने की जगे थोड़ा थोड़ा आहार हर 20-30 मिनट में देते रहें प्लेटलेट्स कम होने पर बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भारी दवा या चूंड लेने से हानी हो सकती है यदि रोगी तुलसी के पत्ते और पुदीना की पत्ति मूँ में रखे तो मूं का स्वात बिगड़े बिना वो जल्दी स्वस्त हो सकता है चोटी लाइची के बीज मूं में रखे और चूसते रहें ये भी प्लेटलिट्स की संख्या को में और घटने नहीं देते तो दोस्तों ये थी जानकारी जो जुड़ी हुई थी आपके स्वास्त से अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करके जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें